शरी शिवाय नमस्त अब्याम दोस्तों पुज्य शरी गुरू जी ने बताया है बहुत ही सुन्दर उपाय जरूर सुने अध्यान से सुने उनी के मुख्य से दन्यवाद शरी शिवाय नमस्त अब्याम हर माईने आता है। जब आपके हिर्दै में कभी कोई बात आ जाए कि बाबा आज मेरा मन यह कह रहा है। आपको सुनना है बाबा.. आपको शिकारना है बाबा.. आपको मेरे मत्तन की बात जानना है बाबा.. बस हात में चन्दन लगाया बेल installing का भाद इस तरह से बकड़कर... बटा आंपको बताया है अशुक सुन्धरी का जो स्थान होता है यह शिवलिंग यह अशुक शुन्दरी की जगहां इस बैलपत्र को अशुक सुन्दरी वाली जगह पर जहां शिवलिंग है शिविलिंग की साइट पर पहले नंबर की पत्ती का मुख होना चाहिए बस उसको रख दीजिए और उस पर थोड़ी देर हाथ रखकर अपने हिर्दय की बाद मेरे महादेव को दिल से कहकर आ जाईए अगली सुम्बर के इस्टमी या अगला प्रदोष या अगली शिवराक्त्री जवाती है मेरा महादेव आपकी मनों कामना का भाव यह शिवसत्त्र है एक बात अपने जीवन में उतार कर रखियेगा कि सुम्बार की अश्टमी कि शिवराक्त्री कि या सुम्बार प्रदोष बन सके तुम्हारे पास में शिवालय हो या बेलपत्री का भरक्षों से वहां कि दीप दान अवश्य करना चाहिए कि अब एक बात का समर्ण आपको रहे थोड़ा सा अगर किसी कामना के वश्य अगर हम दीप लगा रहे हैं या हमारे मन में कोई भावत्पन है और हम बाबा से कहना चाहते हैं कि बाबा मेरा ये कारे है आप पून करिएगा तो फिर शुमंदिर में भी लंबी बाती का दीप आप प्रदोश या सुम्बार की अश्थमी या सुम्बार या आप शिवरात्री को बाबा से निवेदन करकर लगा से हां विशेश जब कोई एक बहुत बहुत बढ़ी बात हो और आपके कारे में कहीं अटकल हो रही हो तो एकी दीप में दो बात है शिव और शक्ती लंबी बाती बनाई है शिव और शक्ती के नाम से दो बाती एक सांद एक दीप में भी लगा सांव sesleri पर कब जब कि सब्सक्री आपका कारे और वह अटक्रा हो विशेश पूई का और आप बाबा से परांथना कर रह रहे हो तो दो बाती का भी प शेयर और सब्सक्राइब जरू करें उसके लिए धन्यवाद